हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में। तो बच्चों, आज हम लोग इस वीडियो में jcert class5 का इंग्लिश में Good Night And Good Morning का जो पोयम है इसका हिंदी मीनिंग को अच्छे से समझेंगे, ठीक है, एक एक लाइन को पढ़ के। मैंने इसका क्वेश्चन आंसर वाला वीडियो अपलोड कर दिया था, तो उसमें मैंने बताया था आप लोगों को कि अगर आपको इसका हिंदी मीनिंग वाला वीडियो चाहिए तो आप कमेंट करिएगा। तो कुछ बच्चों ने कमेंट किया, तो बस उसी का कमेंट पढ़ के मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ, ठीक है। तो आप इस वीडियो को देख लीजिए और इस पोएम को अच्छे से समझ लीजिए कि इसमें, इस कविता में क्या कह रहा है, ठीक है। तो देखिए, इस कविता का नाम क्या है, इस पोएम का नाम है Good Night And Good Morning. तो किसी को ग्रीट तो करते ही होंगे, Good Night And Good Morning. तो इसका मतलब क्या होता है, तो गुड नाइट का मतलब होता है शुभ रात्रि और शुभ प्रभात, ठीक है। देखिए यहाँ पर क्या कर रहा है, डू यू नो, क्या आप जानते हैं। Do you work at home, क्या आप घर पर काम करते हैं। When do you do these works, कब आप ये काम करते हैं, ठीक है। When do you take rest, कब आप आराम करते हैं। रेस्ट का मतलब होता है आराम करना, ठीक है। अब आगे देखिए कह रहा है, do animals, birds and plants take rest, क्या जानवर, पक्षी और पौधे भी रेस्ट करते हैं, मतलब आराम करते हैं। तो ये सब क्वेश्चन कर रहा है। तो चलिए आगे हम लोग देखते हैं आगे क्या कह रहा है। देखिए, now read the poem to know, कह रहा है इस पोयम को पढ़िए अब जानने के लिए। How a little girl observes everyone taking rest, कैसे छोटा सा जो लड़की है वो गौर करती है, ध्यान से देखती है कि हर एक कोई कैसे रेस्ट करते हैं। टेकिंग रेस्ट मतलब हर एक कोई, एवरीवन, हर एक कोई कैसे रेस्ट करते हैं, कैसे आराम करते हैं। तो चलिए कविता को, पोएम को रीड करते हैं लाइन बाय लाइन और इसका हिंदी मीनिंग को भी अच्छे से समझते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है रीड एंड इंजॉय, पढ़ें और आनंद लें। देखिए एंजॉय मतलब आनंद लेना, ठीक है, रीड मतलब पढ़ना। A cute little girl sat under a tree, cute मतलब प्यारी, ठीक है, एक प्यारी सी लड़की या फिर बच्ची है ना, एक पेड़ के नीचे बैठी थी, ठीक है। और देखिए क्या कर रहा है आगे, working as long as her eyes could see, जब तक उसकी आँखें देख सकती थी, मतलब जब तक अंधेरा ना हो गया तब तक वो देखती रही, पेड़ के नीचे में बैठी है ना, वो बैठ के देख रही थी दिन भर कि कौन क्या कैसे आराम कर रही है, कौन कौन किस तरीके से आराम कर रही है, वो दिन भर यही देखते रही जब तक कि शाम ना हो गया और उसकी आँखें, मतलब उसकी आँखों के सामने जब तक नजर आता रहा, ठीक है। अब देखिए, then smoothed Her work and folded it right, फिर उसका काम सुचारू किया और उसे दाईं ओर मोड़ दिया, मतलब वो क्या की, दाईं ओर मोड़ के देखी। एंड सेड, और कहती है, dear work good night good night, प्रिय काम शुभ रात्रि शुभ रात्रि, या फिर गुड नाइट का मतलब अलविदा भी होता है, ठीक है। तो इस तरीके से वो लड़की कहती है। देखिए आगे क्या कह रहा है, such a number of crows came over her head, कुछ कौवे उनके सिर के ऊपर उड़ते हुए आते हैं, है ना। वो सिर के ऊपर में यहाँ पर आपको दिख रहा होगा काला काला कौवे आ रहे हैं, ठीक है। तो कुछ कौवे इसके सर के ऊपर उड़ते हुए आते हैं और क्या करते हैं, चिल्लाते हैं। क्राइंग मतलब चिल्लाना, क्राइंग काव काव, है ना। कौवा कैसे चिल्लाते हैं, काव काव करते हैं, तो इंग्लिश में भी इसको बोलते हैं कैव कैव, ठीक है। On their way to bed, कौवे लोग बेड में जहाँ अपना बेड बनाया है, मतलब, आ, सोने का जगह बनाया है, नेस्ट घोंसला, वहां पर उस रास्ते में जाते हुए चिल्लाते हैं कैव कैव। अब आगे क्या कर रही है, she said as she watched their curious flight, उसने कहा जब वह उनकी उत्सुक उड़ान देख रही थी, ठीक है। क्यूरियस का मतलब होता है उत्सुक। Little black things good night good night, छोटी छोटी जो भी काली चीजें हैं उनको भी गुड नाइट और गुड नाइट मतलब शुभ रात्रि शुभ रात्रि कहती है। फिर आगे क्या कर रही है, द हॉर्सेस नैड, जो घोड़े होते हैं उनका जो आवाज होता है हिनहिनाना, नैड का मतलब हिनहिनाया, ठीक है। तो घोड़े भी हिनहिनाया। एंड द ऑक्सन लाउड, और जो ऑक्स होते हैं वो भी क्या किए, लाउड किए, मतलब रंभाना होता है, है ना। बैल जो होते हैं उनका आवाज को लाउड बोलते हैं, तो बैल भी अपना आवाज में रंभाते हैं, चिल्लाते हैं। द शिप्स ब्लीट ब्लीट, जो भेड़े हैं वो भी ब्लीट ब्लीट करते हैं, मिमियाते हैं, है ना, मैं मैं करते हैं। Came over the road, road पे मैं मैं करते हुए रोड पार करते हैं, ठीक है। All seeming to say with a quiet delight, सभी शांत प्रसन्नता के साथ कहते प्रतीत होते हैं। सीमिंग का मतलब होता है दिखाई देना या फिर प्रतीत होना, ठीक है। तो ऑल सीमिंग टू से, सभी लोग दिखाई दे रहे थे शांत और प्रसन्न, ठीक है। गुड लिटिल गर्ल, अच्छी छोटी बच्ची कहती है गुड नाइट गुड नाइट, शुभ रात्रि शुभ रात्रि, ठीक है। She did not say to the sun good night, उसने सूरज से नहीं कहा गुड नाइट, ठीक है। She did not say to the sun good night, उसने सूरज से गुड नाइट नहीं कहा, शुभ रात्रि नहीं कहा। Though she saw him there like a ball of light, हालांकि उसने उसे वहां प्रकाश की गेंद की तरह देखा। हालांकि ये जो लड़की है, गर्ल है, इसने उस सूरज को एक प्रकाश के गेंद के जैसा, मतलब सूरज कैसे दिखाई दिया उसको, एक प्रकाश मतलब रोशनी का, लाइट का गेंद के जैसा, ठीक है।
For she knew he had God's time to keep, क्योंकि वह जानती थी कि उसके पास रखने के लिए परमेश्वर मतलब भगवान का समय है। ठीक है, अब आगे देखिए क्या कर रहा है। All over the world and never could sleep, पूरी दुनिया में, ऑल ओवर द वर्ल्ड मतलब पूरी दुनिया में, और कभी सो नहीं सका। नेवर कुड स्लीप मतलब सो नहीं सका। ठीक है, पूरी दुनिया में और कभी सो नहीं सका। एंड और while on the pillow she softly lay, अपने तकिए पर वह धीरे से लेट गई, मतलब धीरे से वो अपनी तकिए को नीचे रख के सो जाती है, है ना, लेट जाती है। अब आगे देखिए कहता है, she knew nothing more till again it was day, वह और कुछ नहीं जानती थी जब तक कि फिर से दिन नहीं आ गया। And all things said to the beautiful sun, और सारी बातें सुंदर सूरज से कही गई, जितना भी बातें कही गई सब सुंदर सूरज से कही गई। ठीक है, good morning good morning our work is begun, सुप्रभात सुप्रभात हमारा काम शुरू हो गया। तो इस तरीके से ये पोयम था और इसका मैंने हिंदी मीनिंग आपको एक्सप्लेन किया, समझाया। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये कविता पोयम अच्छे से समझ में जरूर आ गया होगा। तो बच्चों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा, और अगर आप हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ साथ में बेल आइकन का नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिए। इससे क्या होगा, जब भी मैं इसी तरह इंग्लिश का कोई भी hindi explanation वाला वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले उस वीडियो का नोटिफिकेशन जल्द से जल्द आप तक पहुंच सके। और बच्चों इसका जो क्वेश्चन आंसर है इसका मैंने ऑलरेडी वीडियो अपलोड कर रखा है, अगर आपने उस वीडियो को अभी तक नहीं देखे हैं तो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, उस लिंक को क्लिक करके आप इसका क्वेश्चन आंसर को भी देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए बच्चों मिलते हैं अब अगला वीडियो में, तब तक के लिए bye, thank you for watching this video.